Hello friends, welcome to our YouTube channel let's crack it. Friends, आज हम बात करने वाले हैं history of jammu and Kashmir के दूसरे टॉपिक जो है शाह मीर से लेकर sultan sikandar तक जो shah mir dynasty थी उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, जो टाइम पीरियड था शाह मीर से लेकर sultan sikandar तक। उससे पहले 1301 में सुहादेवा जो थे वो रूलर थे कश्मीर के। उनके टाइम पे दो फॉरेनर्स आए थे कश्मीर में, एक जो थे वो रिंचिन थे और दूसरे जो शाहमीर थे। रिंचिन जो थे वो लद्दाख से आए थे, वो प्रिंस ऑफ लद्दाख थे और उन्होंने काम किया कमांडर रामदेव के साथ, जो कमांडर थे सुहादेवा के, उनके साथ उन्होंने काम किया। और दूसरे शाहमीर पाकिस्तान से आए थे, 1313 में आए थे और उन्होंने काम किया सुहादेवा के साथ। उसके बाद तार तार चीफ जलोचा ने अटैक किया सुहादेवा को, उनने मार दिया। और उसके बाद रिंचिन ने जो है उनकी बीवी के साथ कोटरानी के साथ शादी कर दी और रिंचिन रूलर बन गए कश्मीर के 1320 में। और उनका टाइम पीरियड था 1320 से लेके 1323। रिंचिन जो थे फर्स्ट मुस्लिम रूलर बने थे, इनने मुस्लिम में कन्वर्ट किया था। बाद में उन्होंने नाम रखा था मुस्लिम बन के सदरुद्दीन शाह, और ये प्रेजेंस में बने थे, बाबा बुल्ले शाह की प्रेजेंस में मुस्लिम बने थे। और कोटा रानी बाद में 1323 में रिंचिन की डेथ हो जाती है। फिर कोटा रानी ने शादी कर दी उदयन देवा से, जो ब्रदर थे सुहा देवा के, उनसे शादी कर दी। और उसके बाद जो है उद-, उदयन देवा रूलर बन जाते हैं कश्मीर के, और एक शॉर्ट पीरियड आ जाता है हिंदू रूल का फिर से कश्मीर में। उसके बाद sultan sikandar का टाइम पीरियड स्टार्ट होता है कश्मीर में। sultan sikandar जो रियल फाउंडर थे कश-, मुस्लिम रूल के कश्मीर में। शाहमीर ने थर्टीन सॉरी ये 1339 में अटैक किया कोटा रानी पे। 1339 में उन्होंने रूल किया, अटैक किया कोटा रानी पे, और उन उसके बाद वो उनने थ्रोन को असेंड कर दिया 1339 में। उनका वो ज़्यादा टाइम रूल नहीं कर पाए, सिर्फ 3 साल उन्होंने रूल किया थर्टीन थर्टी फोर्टी टू तक, थर्टी थर्टी नाइन से 1342 तक उन्होंने रूल किया कश्मीर में। उसके बाद उनका जो थ्रोन था उसको सक्सेस किया उनके ही बेटे जमशेद ने। वो भी कुछ ज़्यादा टाइम रूल नहीं कर पाए, उनको भी उनके भाई ने मार दिया और आ, उनका रूलिंग पीरियड था 1342 से 1343 का। उसके बाद थ्रोन को असेंड करते हैं अलाउद्दीन, वो भी कुछ ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं कर पाए कश्मीर की हिस्ट्री में। उनका टाइम पीरियड था 1343 से 1354 का। उनने कोई ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कश्मीर की हिस्ट्री में किया नहीं। तो उसके बाद उन, उनकी जगह शहाबुद्दीन थ्रोन को असेंड करते हैं। उनका टाइम पीरियड था 1354 से लेके 1373 तक। शहाबुद्दीन को ललित आदित्य ऑफ मिडवल कश्मीर भी कहा जाता है। ललित आदित्य जो एंशिएंट हिस्ट्री में कश्मीर में एक बहुत पावरफुल रूलर थे और उनके उनको ही ललित आदित्य ऑफ मिडवल कश्मीर भी ही कहा जाता है।
सईद अली हमदानी जो थे अरब से आए थे, उनकी फ़र्स्ट विज़िट जो है वो भी इनके ही टाइम पे हुई थी और इन्होंने शादीपुरा टाउन जो है वो भी कश्मीर में फाउंड किया। उनके बाद कुतुबुद्दीन इनके ही भाई थ्रोन को असेंड करते हैं। इनका टाइम पीरियड था 1373 से लेके 1389 का। इनका रियल नाम हिंदल था और शाह अली हमदानी ने सेकंड विज़िट इनसे ही इन, इनके ही टाइम पे की थी कश्मीर में ड्यूरिंग कुतुबुद्दीन। उसके बाद थर्टीन एटी नाइन में इनकी डेथ हो जाती है और थर्टीन एटी नाइन में sultan sikandar रूलर बन जाते हैं कश्मीर के और इनका टाइम पीरियड रहता है थर्टीन एटी नाइन से लेके फोर्टीन थर्टीन तक। इन्हें औरंगज़ेब ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है और बुत, बुत शिकन भी कहा जाता है। आइडियल ब्रेकर, इनको इसलिए आइडियल ब्रेकर कहा जाता है, कहते हैं कि इनके टाइम पे उन्हें बहुत सारे जो है टेम्पल्स और जो भी ये आइडियल वर्शिप करते थे उनके जो, जो तोड़ दिए थे, जितने भी टेम्पल्स और जितनी भी मूर्तियाँ थी उनको सबको इनने तोड़ दिया था। इनके फादर थे कुतुबुद्दीन और इनकी मदर का नाम था सुर्रा। sultan sikandar को बहुत बचपन में ही रूल संभालना पड़ा क्योंकि डेथ हो गई जब इनके बाप की कुतुबुद्दीन की, तो इनको, इनकी उस टाइम पे हेल्प की इनकी माँ ने एज ए रीजेंट बन के, और इनके साथ दो मिनिस्टर थे जिनका नाम उद्दा या राय मागरे और दूसरे थे सहा या साहका, इनका नाम था। ये दोनों थे। राय मागरे जो थे वो उस टाइम, उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थे और वो थ्रोन को भी असेंड करना चाहते थे लेकिन वो कर नहीं पाए। आफ्टर 1393 जब सिकंदर बालिग हो गए तो इन्होंने जो है रूल अपने अंडर लिया और ये खुद रूल करने लगे कश्मीर में। और इन्होंने जो कुछ रिलीजियस पॉलिसीज़ लाई कश्मीर में, इन्हें फर्स्ट, ये फर्स्ट सुल्तान थे जिन्होंने इन्फोर्स किया स्ट्रिक्ट इस्लामिक लॉज लाए कश्मीर में, जिसका नाम शरिया था, शरिया लाया इन्होंने। उसके बाद ये इन्फ्लुएंस हुए थे बहुत ज़्यादा सईद अली हमदानी और उनके बेटे सईद मोहम्मद हमदानी से बहुत इन्फ्लुएंस थे। जो सईद अली हमदानी और उनके बेटे कश्मीर में आए थे 700 सूफीज़ के साथ, 700 सूफ़ी सेंट्स के साथ कश्मीर में आए थे, सेंट्स के साथ कश्मीर में आए थे और ये उनसे बहुत इन्फ्लुएंस थे और उनको काफ़ी फॉलो करते थे। इन्होंने वाइन और म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स भी बैन कर दिए थे कश्मीर में और इन्होंने सती सिस्टम को भी प्रोहिबिट कर दिया था और तिलक जो लगाया जाता था हिंदूज़ में उसको भी इन्होंने प्रोहिबिट कर दिया था, कोई भी उस टाइम पे तिलक लगाना अलाउ नहीं था। आर्किटेक्चर में इन्होंने काफ़ी कंट्रीब्यूशन किया, इन्होंने बहुत सारी मस्जिदें बनवाई और मॉन्स्टर्स बनवाए। उसके बाद इन्होंने टाउन एक बनाया सिकंदरपुरा जो अभी नौहाटा श्रीनगर में है, जिसको अभी नौहाटा कहते हैं। खानकाए मौला जो बनवाया उन्होंने टॉम्ब ऑफ सईद अली हमदानी के नाम पे जो बनवाया है श्रीनगर में। उसके बाद जामिया मस्जिद ऑफ श्रीनगर कश्मीर में जो बनाई है, जो जिसकी कंस्ट्रक्शन 1393 से लेके 1400 तक हुई थी। और उसके बाद इनकी डेथ हो जाती है 1413 में।
उसके बाद इनका जो टोटल रूल रूल किया उन्होंने ट्वेंटी फाइव ईयर किया कश्मीर में इन्होंने रूल और इनकी जो थ्रोन है उसके बाद सक्सेस किया इनके एल्डर सन मीर खान ने, जिनका नाम बाद में अली शाह जिन्होंने रखा था। पहले जब वो प्रिंस थे तो मीर खान नाम रखा था और बाद में जब उन वो रूल संभाला जब उन्होंने तो उन्होंने अपना नाम अली शाह रखा। उनका जो रूलिंग पीरियड था वो 1413 से लेके 1420 तक था। Thank you friends, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और और अच्छी अच्छी वीडियो के लिए हमें सपोर्ट।